Hello students, welcome to Voltaphysics. Today we are starting the new topic Coulomb's law. Coulomb's law क्या होता है? Coulomb's law की बात करेंगे अब हम। Coulomb's law क्या बताता है हमें? Anyone knows? ये बताता है चार्जेस के इंटरेक्शन के बारे में और चार्जेस क्या होते हैं। इसके लिए आप हमारे लास्ट लेक्चर्स देख सकते हैं जिसमें हमने चार्जेस इसके इंट्रोडक्शन के बारे में बात की है और प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात की है। इसके अलावा हमने द लास्ट लेक्चर में ये क्या डिस्कस किया था, वेज ऑफ चार्जिंग है इनकी। Ways of charging three type का होता है, इंडक्शन, कंडक्शन एंड फ्रिक्शन। तीनों हमने डिस्कस कर लेते। आज हम बात करने जा रहे हैं coulomb's law की, जो कि क्या बताता है, how charges interact. So start with this. If we have two charges, one is plus, another is plus, one is minus, another is minus, so they would repel each other, and plus and minus will attract each other. So two charges are like charges are repel each other and unlike charges attract each other. ये सब कुछ हम पहले से जानते हैं। आज हम बात कर रहे हैं coulomb's law की। तो Coulomb's law एग्जैक्टली ये बताता है कि ये जो चार्जेस है कितनी फोर्स से एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। एग्जैक्टली Coulomb's हम, हम नहीं ये बताया था सबसे पहले कि ये जो चार्जेस हैं एक दूसरे को अट्रैक्ट तो कर रहे हैं, रिपेल भी कर रहे हैं, लेकिन कितनी फोर्स से कर रहे हैं ये कूलम्ब ने बताया था। तो इसके लिए उन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट किए थे, तो उसके अकॉर्डिंग हम देख लेते हैं किस तरह से उन्होंने बताया था। उन्होंने, उन्होंने क्या बोला था कि मान लो आपके पास एक चार्ज है प्लस क्यू वन और दूसरा चार्ज है प्लस क्यू टू, दो चार्जेस है आपके पास, इनको एक सेपरेशन में रखा गया है, आर सेपरेशन बोल दो इनको, इस आर सेपरेशन में रखा गया है। तो जब ये एक चार्ज क्यू वन है, इसके ऊपर कोई फोर्स लग रहा है, किसकी वजह से, क्यू टू की वजह से, तो ये दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज है, तो आउटवर्ड लगेगा फोर्स तो, है ना, इस तरह से कोई फोर्स लगेगा। इस फोर्स को हम क्या बोलेंगे, force on one due to two, यानी इसको बोलते हैं हम एफ वन टू। इसी तरह से इस क्यू टू पर इस क्यू वन की वजह से कोई फोर्स लग रहा होगा, आउटवर्ड लगेगा क्योंकि दोनों पॉजिटिव है।
जब दोनों पॉजिटिव हैं, फोर्स आउटवर्ड लग रहा है, किस पर लग रहा है? टू पर। Force on two due to one, तो एफ टू वन इसको बोल देंगे हम। इतना आसानी से समझ में आ रहा होगा। और ये वेक्टर क्वांटिटी है, इसलिए फोर्स के ऊपर हमने वेक्टर लगा दिया है। यानी कि कोई भी चार्ज दूसरे चार्ज को अट्रैक्ट या रिपेल करता है तो उनके सेंटर से पास होने लाइन से ही करेगा। कैसे? This force act along the line joining centre of two charges. क्या बोला मैंने? जो ये सेंटर है ना इन चार्जेस का, उनके लाइन ज्वाइनिंग पे ही ये वर्क करता है। ऐसा नहीं कि ये मैंने चार्ज यहाँ रखा है पीछे, बिल्कुल इसके पीछे, और फोर्स इस तरफ लग रहा है, इस तरफ नहीं लगेगा, ये इसी तरफ जाएगा, इस लाइनिंग ज्वाइनिंग पे ही रहेगा। ओके, और कूलाम ने एक और बात बोली थी, वो क्या? ये जो फोर्स होते हैं, force on one due to two and force on two due to one, दोनों फोर्सेज किस तरह के होते हैं, कितना मैग्नीट्यूड होता है, क्या कुछ होता है, इस बारे में भी उन्होंने बताया था। तो दोनों फोर्स जो होते हैं इक्वल इन मैग्नीट्यूड होते हैं एंड ऑपोजिट इन डायरेक्शन। दिख रहा है आपको अपोजिट डायरेक्शन में और मैग्नीट्यूड में इक्वल है, which means these two forces are equal in magnitude and opposite in direction. Magnitude में इक्वल होते हैं और डायरेक्शन में ऑपोजिट होते हैं। कैसे? जैसे मैंने बोला F one two equal to F two one, क्या ऐसा बोल सकता हूँ मैं? नहीं। जब मैं ऐसा बोलूँगा ना तो मुझे यहाँ पे माइनस साइन लगाना पड़ेगा, क्योंकि मैग्नीट्यूड में तो, तो इक्वल है लेकिन इनकी डायरेक्शन ऑपोजिट है। सो, अगर मैं इनका मैग्नीट्यूड ले लूँ इस तरह से F one two equal to F two one, ऐसा मैं बोल सकता हूँ? बिल्कुल बोल सकता हूँ मैं। तो इसको मैं दोनों को इक्वल बोल रहा हूँ, तो इन, इन दोनों को मिला के मैं एफ बोल सकता हूँ कि F equals to F one two equals to F two one, यानी कि ये दोनों फोर्स मैग्नीट्यूड में इक्वल है लेकिन डायरेक्शन में अपोजिट है। अब हम आगे बात करेंगे Coulomb's law की। Coulomb's law एग्जैक्टली क्या होता है? It is a quantitative statement. क्या बोला मैंने? Quantitative statement about the forces of interaction between two point charge, यानी कि पॉइंट चार्जेस के बीच में ये क्वांटिटेटिव स्टेटमेंट है।
अब पॉइंट चार्जेस क्या होते हैं? जब दो चार्जेस की साइज उनके बीच के डिस्टेंस से बहुत छोटी होती है, मान लो ये दो चार्जेस हैं, इनकी बीच की डिस्टेंस जो है बहुत ज़्यादा है और इनकी ये खुद की साइज बहुत कम है, इनकी साइज बहुत कम है, सपोज इनकी साइज बहुत कम है, सपोज इनकी साइज है वन सेंटीमीटर और इनके बीच की डिस्टेंस मान लो हंड्रेड मीटर। क्या बोला मैंने? वन सेंटीमीटर का ये चार्ज है, है ना। Size of the charge is one centimetre and distance between them is hundred metre और मोर। अगर ऐसा है तो इन चार्जेस को पॉइंट चार्जेस बोल सकते हैं, ठीक है। So two charges are said to be point charge if their sizes are much smaller than the distance separating them. Okay, लिख सकते हैं हम इसको, two charges are said to be point charge if the distance between them is much greater than much greater than their size, greater than their size, यानी कि उनकी साइज से बहुत बड़ी होगी। दो तरीके से हम इसको बोल सकते हैं, या तो हम बोल दें कि उनकी साइज से बहुत बड़ी होगी उनकी डिस्टेंस, या फिर ऐसा बोल दें कि जो उनकी डिस्टेंस है वो उनके मुकाबले बहुत ज़्यादा है, या फिर इसका उल्टा बोल सकते हैं कि जो उनकी डिस्टेंस है उसके मुकाबले उनकी साइज बहुत कम है, ठीक है। So two charges are said to be point charge if their sizes are much smaller than the distance separating them. अब फाइनली हम Coulomb's law की बात करेंगे। इसके अकॉर्डिंग क्या होता है, जो फोर्स होता है दो पॉइंट चार्जेस पर वो किस तरह से एक्ट करता है। तो वो जो फोर्स होता है वो इस तरह से एक्ट करता है कि मान लीजिए कि दो चार्ज हमने लिए थे, इस तरह से दो चार्ज हमने लिए थे, तो इन पे लगने वाला जो फोर्स होता है ना, एक दूसरे पे लगने वाला फोर्स इनका मैग्नीट्यूड के प्रोडक्ट के इक्वल होता है। इनका मैग्नीट्यूड क्या है, Q1 और Q2 का मैग्नीट्यूड Q1 Q2 है, चार्ज है, आज है ये। तो फोर्स जो होता है ना इनके मैग्नीट्यूड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। फोर्स जो होता है इनके मैग्नीट्यूड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। कैसे होता है इसके बारे में हम बात करेंगे। देखो, फोर्स की बात कर रहे थे हम। So according to Coulomb's law क्या होता है, जब दो चार्जेस इसको एक डिस्टेंस पे रखा जाता है, चार्ज आज कैसे, पॉइंट चार्ज, तो उनके बीच में जो लगने वाला फोर्स होता है उनके मैग्नीट्यूड के प्रोडक्ट के प्रोपोर्शनल होता है और उनके बीच की डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। So according to Coulomb's law हम क्या बोल सकते हैं, according to Coulomb's law the force of interaction, force of interaction, okay, interaction वाली फोर्स कौन सी हो सकती है, अट्रैक्शन या रिपल्सन, दोनों फोर्स हो सकती है। Between two point charges, between two point charges, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है एट रेस्ट, यानी कि दोनों चार्जेस रेस्ट में होंगे या दोनों में से कम से कम एक चार्ज रेस्ट में होगा। एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, लोग कंफ्यूज रहते हैं इस बात के लिए कि जो एट रेस्ट का मतलब क्या है। एट रेस्ट का मतलब यह है कि या तो दोनों चार्जेस आपके रेस्ट पे हो या दोनों में से कोई एक चार्ज रेस्ट पे हो, लेकिन दोनों चार्ज मोशन में होंगे उस टाइम हम coulomb's law को नहीं लगा सकते, उस टाइम वैलिड नहीं होगा। सो क्या बोला था, is directly proportional to the product of their magnitude. F is proportional to Q1 Q2, ऐसा बोल सकते हैं। Q1 Q2 इनका मैग्नीट्यूड होगा, ऐसा बोल दिया मैंने, प्रोडक्ट के मैग्नीट्यूड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। And inversely proportional to, inversely proportional to the, sorry, proportional to the, inversely proportional to the square of the distance between them, यानी कि डिस्टेंस जो है उसका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा 1 upon r square. F is inversely proportional to r square बोल सकते हैं, या फिर F proportional to 1 by r square. And this force act along the line joining centre of two point charges. ये जो फोर्स होता है लाइन ज्वाइनिंग सेंटर पे वर्क करता है। हमने पहले भी डिस्कस किया था अभी कि लाइन ज्वाइनिंग सेंटर पे वर्क करेगा, ठीक है। और एक और बात और क्या कही थी कि फोर्स डिपेंड अपॉन मीडियम। ये, ये बात स्पेशली ये बोली गई थी इसके लिए कि ये जो फोर्स होता है मीडियम पे डिपेंड करता है, यानी हर एक मीडियम पे अलग-अलग होगा। जैसे कि हमने ये कोई भी एक मीडियम ले लिया उसमें अलग होगा, कोई दूसरा मीडियम ले लिया तो उसमें अलग होगा, ठीक है। इसके लिए हमने एक कांस्टेंट दिया था मीडियम के लिए, उसकी बात, बात हमने बाद में करेंगे। तो इन सबको मिलाकर हमारा फोर्स का फॉर्मूला क्या बन सकता है, F proportional to Q one Q two upon R square. जब हम एक कांस्टेंट लाएंगे उसको Coulomb's कांस्टेंट या इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट बोल सकते हैं, K Q one Q two upon R square. और जो के होता है मीडियम पे डिपेंड करता है, के की जो वैल्यू होती है मीडियम पे डिपेंड करती है।
यहाँ Q1 Q2 को विदाउट साइन यूज करना है क्योंकि हम साइन से तो फोर्स की डायरेक्शन देख लेते हैं। तो K एक ऐसा कांस्टेंट है जो मीडियम की प्रॉपर्टी ये बताएगा, यानी कि K एक ऐसा कांस्टेंट है जो डिपेंड करता है मीडियम पर, और इसकी वैल्यू, K की वैल्यू वैक्यूम में, K की वैल्यू कहाँ पे, वैक्यूम में या फ्री स्पेस में या फिर एयर में भी मान लेते हैं हम। वैसे एयर में थोड़ी सी स्लाइटली डिफरेंट होती है, लेकिन एयर में भी हम यही मान लेते हैं। तो क्या होगी K की वैल्यू? K की वैल्यू होती है nine into ten raise to power nine. इसकी यूनिट निकाल सकते हैं अपन, newton metre square coulomb square, newton metre square coulomb square. ये वैक्यूम या फ्री स्पेस या एयर में होगा, ठीक है। Vector form of Coulomb's law इसके बारे बाद में पढ़ेंगे हम। तो vector form of Coulomb's law इसी से जनरेट होता है, कैसे होता है समझेंगे। Vector form of Coulomb's law, vector form of Coulomb's law, ये विजिबल है ना आसानी से, वॉइस अच्छी आ रही है, कोई दिक्कत तो नहीं है। सो कूलाम हमने जो बताया था उसको हम vector form में लेंगे। हम वही चीज़ यहाँ पे करने वाले हैं। दो चार्जेस हमने लिए, plus Q one plus Q two, इनको एक डिस्टेंस पे रखा, उस डिस्टेंस को हमने क्या बोल दिया, आर। जब आप, आपने अभी देखा था कि ये जो फोर्सेज होते हैं, अगर दोनों प्लस प्लस लिया जाए, ये जो फोर्सेज होते हैं एक इधर और एक इधर लगता है, तो दो डायरेक्शन देखी जा सकती है। एक डायरेक्शन तो ये वाली, एक डायरेक्शन ये वाली, ठीक है। तो इसको हम मोड आर बोल दें डिस्टेंस को, ताकि दोनों डायरेक्शन को उनके लिए हम इसको यूज कर सकते हैं। तो कूलाम ने ये क्या बोला था कि ये जो फोर्स होता है इस पे, सॉरी ये चार्ज होता है इस पे, इसकी वजह से फोर्स लगेगा, किस तरफ लगेगा, आउटवर्ड लगेगा, क्योंकि दोनों पॉजिटिव चार्ज हैं और पॉजिटिव चार्ज रिपेल करते हैं। तो ये फोर्स लगेगा, force on one due to two, इस तरफ लगेगा एक, force on two due to one, ठीक है, इस तरह से दोनों फोर्स लगेंगे। अब इस फोर्स की डायरेक्शन क्या है, ये वाली, तो ये वाली ऊपर वाली लेंगे हम। और डायरेक्शन कैसे लेते हैं, फाइनल माइनस इनिशियल, इस तरह से लेते हैं। तो इसकी डायरेक्शन क्या रहेगी, कहाँ पे आ रहा है ये, Q2 से Q1 पे आ रहा है, तो R two minus R one, sorry R one minus R two, ये डायरेक्शन होगी आपकी इस वाले फोर्स की। और इस वाले फोर्स की क्या होगी, Q2 पे जा रहा है यानी कि R two minus R one, ये डायरेक्शन होगी। तो इसके लिए Coulomb's law लिख-, लिखेंगे हम, वो क्या होगा, एफ वन टू इस वाले के लिए equals to K Q one Q two upon R square, ये आपका Coulomb's law हो गया। बट जब हम वेक्टर फॉर्म लिखते हैं, वेक्टर फॉर्म में क्या होता है, मैग्नीट्यूड के साथ में यूनिट वेक्टर भी आता है। अब यूनिट वेक्टर क्या होता है ये बता देते हैं अपन। सपोज हमारे पास कोई ए है जिसका यूनिट वेक्टर निकालना है, तो हम कैसे निकालते हैं वो, vector A on mod A, ठीक है। तो यहाँ पर यूनिट वेक्टर क्या है, डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर। तो डायरेक्शन कौन सी है इसके लिए, R one minus R two, R one minus R two का केप, ओके। इसको इस तरह से लिख सकते हैं, K Q one Q two upon R square. इसको हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं, vector A upon mod A की फॉर्म में। तो R one minus R two का vector upon mod A, R one minus R two का मोड, ठीक है। तो अभी इस आर को हमने मोड आर बोला था यहाँ पे, तो मोड आर ले लेंगे। जब ये मोड आर है तो मोड आर की value R one minus R two के इक्वल तो है ना, तो mod R equals to Mod of R one minus R two है ऐसा। तो हम इसको भी R one minus R two लिखेंगे। जब ये R one minus R two होगा तो ये क्या हो जाएगा, R one minus R two का whole square, mod of R one minus R two का, यानी कि क्यूब हो जाएगा पूरा, K Q one Q two upon mod of R one minus R two का क्यूब, और ऊपर क्या आ जाएगा R one minus R two का वेक्टर। सो हमारे पास ये वेक्टर फॉर्म आ गई Coulomb's law की। ये हमने देखा था एफ वन टू के लिए, ठीक है, एफ वन टू के लिए हमने देखा था Coulomb's law की वेक्टर फॉर्म। अभी आप देख रहे हो कि यहाँ पे क्यूब आ गया है, इससे कंफ्यूज मत होना क्योंकि ऊपर एक फैक्टर है इतना, इस सेम मैग्नीट्यूड रहेगा इसका, तो ये स्क्वायर वाला ही लॉ है। लॉ क्या है आपका, जो प्रोडक्ट के इक्वल प्रोपोर्शनल होता है और उनके बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। यही चीज़ आप एफ वन टू के लिए भी कर सकते हो, डायरेक्टली ये भी लिख सकते हो और पूरा ऐसे भी लिख सकते हो। जैसे एफ टू वन उनके लिए लिखा हमने K Q one Q two upon mod R का स्क्वायर, यहाँ पर डायरेक्शन क्या लेंगे R two minus R one, ठीक है, क्योंकि ये वाली डायरेक्शन है R two minus R one का केप, ठीक है, R two minus R one का केप। यहाँ पर भी हमें वेक्टर लगाना था क्योंकि ये वेक्टर क्वांटिटी है। इसको आप क्या लिखेंगे यहाँ पर Q one minus Q two, और नीचे हम क्या लिखेंगे R two minus R one, इनका मोड लिख सकते हैं। अभी हम यही रहने देते हैं। तो R two minus R one vector upon mod of R two minus R one, mod of R one minus R two. So इस पूरे को इस तरह से लिख सकते हैं K Q one Q two Q one Q two क्या लिख सकते हैं K Q one Q two upon R two minus R one का cube and R two minus R one, F two one. तो एफ वन टू तो क्या होगा, K Q one Q two upon mod R का स्क्वायर, जिसको हमने फाइनली क्या लिखा था, K Q one Q two upon R one minus R two का whole cube R one minus R two, ये वेक्टर फॉर्म हो गई। इसी तरह से इसके लिए क्या होगा, K Q one Q two upon mod R two minus R one का whole cube R two minus R one, ये वेक्टर फॉर्म हो गई। तो हमने डिस्कस कर लिया है Coulomb's law और Coulomb's law की vector form.
आज हमने Coulomb's law and vector form of Coulomb's law complete कर लिया है। नेक्स्ट लेक्चर्स में हम आगे के टॉपिक्स डिस्कस करेंगे और कुछ न्यूमेरिकल पार्ट भी जो कि Coulomb's law पर ही बेस्ड होंगे। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए और अगर आपको कोई भी क्वेरी हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है voltaphysics at the rate of Gmail dot com, जो कि आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या चैनल के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको नोट्स भी अवेलेबल होंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं उस वीडियो से रिलेटेड नोट्स। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और देखते रहिए Voltaphysics.